नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। मेरे द्वारा जो है आपके लिए एक नया प्रयास किया जा रहा है कि मैं प्रत्येक जो विषय है उस पर आपके लिए जो है पीडीएफ फॉर्म में जो है वीडियो बनाना स्टार्ट कर रहा हूँ, जिसमें आपको जो है रोज़ मैं कम से कम दो से तीन वीडियो दूंगा, जिसमें आपको जो है विभिन्न सब्जेक्ट, मतलब उसमें संविधान हो गया, साइंस हो गया, सारे जो क्वेश्चन हैं उस पर जो है वीडियो बनाकर दिए जाएंगे, जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो है अपने रेलवे में या अन्य एग्जाम में आने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन है, भारतीय शासन व्यवस्था में एक प्रतिनिधि एक लोकप्रिय घटक को समाविष्ट करने का प्रथम प्रयास किसके द्वारा किया गया था? तो ये जो अधिनियम आए थे, इन अधिनियम, अच्छा एक पहली बहुत बेसिक बात समझ लीजिए कि भारत देश में जो अंग्रेज़ों का शासन था, अंग्रेजी शासन था, यह भारत देश वास्तव में 190 वर्ष या 200 वर्ष तक था। और अंग्रेज़ों ने भारत देश में जो शासन किया था 1757 प्लासी के युद्ध से 1857 तक, ये था भारत देश में वास्तव में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन। और यहाँ पर जो चला, यहाँ पर जो है चार्टर एक्ट आते थे, ठीक है। और इसके बाद जो भारत देश में 1858 से लेकर के 1947 तक जो शासन हुआ था, वह ब्रिटिश क्राउन का, सीधे ब्रिटिश सरकार का हुआ था 90 सालों तक। तो उस समय जो है ये भारतीय परिषद एक्ट आते थे। तो ये जो 1861 का एक्ट हुआ था, इसके तहत जो भारत देश में प्रथम बार भारतीयों को जो वायसराय था उसकी कार्यकारिणी में बैठने का अधिकार दिया गया था। कुछ बोलने का अधिकार नहीं दिया गया था, वहाँ पर से बैठ कर के कार्यवाही को देख सकते थे। जबकि 1892 में जो वहाँ पर बजट होता था, बजट में जो है प्रश्न करने का अधिकार दे दिया गया था उन्हीं भारतीयों को जिन्हें 1861 में सेलेक्ट किया गया था। अगर उसी तरह के लोग चुने जाते थे तो 1892 तक सिर्फ वो बैठते थे वहाँ, कोई चर्चा नहीं। लेकिन 1892 के बाद उनको जो है प्रश्न करने का अधिकार दिया गया, बस कुछ पूछ सकते हैं। हाँ, इसमें एक और बात याद रखें कि जो 1909 का जो है इसे हम मार्ले मिंटो सुधार कहते हैं, और मार्ले मिंटो सुधार इसमें जो है मुसलमानों के लिए अलग से निर्वाचन क्षेत्र जो है की घोषणा की गई थी। तो ये देश में पहली बार सांप्रदायिकता के आधार पर जो है आरक्षण व्यवस्था करने वाला अधिनियम कहलाता है मार्ले मिंटो सुधार। और 1909 का जो अधिनियम था वह महिलाओं को अलग से, महिलाओं को जो है चुनाव में मत देने का अधिकार जो है प्रदान करता है। चलिए नेक्स्ट जो अपना है क्वेश्चन नंबर दो, उसकी बात करें आपसे यहाँ पर, तो क्वेश्चन नंबर टू कहता है कि इनमें से कौन सा भारत में समस्त ब्रिटिश संवैधानिक प्रयोगों में से सबसे अल्पकालिक सिद्ध हुआ, मतलब सबसे खराब, खराब तो नहीं, जो बहुत कम चला, ठीक है। तो government of government of India act उन्नीस सौ उन्नीस, ये तो बहुत ज़्यादा चला, ठीक है। इसमें मैंने बताया कि ये तो काफ़ी लंबा चला भारत देश में। द्वैध शासन का जो है शुरुआत हुई थी भारत देश में उन्नीस सौ, शुरुआत तो पहले हो गई थी, लेकिन यहाँ पर जो है राज्यों में शुरू हुआ था, ठीक है। इसके अलावा the Indian council act nineteen Marley Minto सुधार, ये तो सफल था ही।
पिट्स इंडिया एक्ट सही इसका उत्तर है। पिट्स इंडिया एक्ट बना था रेगुलेटिंग एक्ट की कमी को दूर करने के लिए और रेगुलेटिंग एक्ट आया था 1773 में। इसके तहत भारत देश में जो वायसराय है इसने भ्रष्टाचार करने किया था, ये आरोप लगे थे और उसी को दूर करने के लिए यहाँ पर पिट्स इंडिया एक्ट आया। तो ये जो है इसको एक बार ध्यान से देखें तो फिर भी ये ज़्यादा चल नहीं पाया एक्चुअली, ठीक है। तो और उन्नीस सौ पैंतीस का अधिनियम के बारे में बता दूं मैं कि भारतीय संविधान का सबसे बड़ा स्रोत है भाई ये, ठीक है। संविधान, भारतीय संविधान के 250 से ज़्यादा आर्टिकल जो हमने कॉपी पेस्ट किए थे 1935 के अधिनियम से, तो ये जो है एक महत्वपूर्ण सा है। तो सही उत्तर क्या है कि पिट्स इंडिया एक्ट सबसे कम सफल था, ठीक है, असफल कह सकते हैं हम। इसके अलावा बात करें आपसे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अलगाव विभिन्न धार्मिक संप्रदायों तथा अन्य दलों द्वारा प्रदर्शित की अलगाववादी तथा निम्नलिखित में से किसका विशिष्ट लक्षण है। आसान भाषा समझा दूँ आपको मैं कि विभिन्न जो है धार्मिक संप्रदाय जो अपने होते हैं उनके जो है अलग अलग अधिकारों की बात, विभिन्न दलों के अलग अलग अधिकारों की बात कौन सा अधिनियम करता है, ऐसे आपको समझ में आ जाएगा। तो यह करता है कौन सा, बी ऑप्शन सही है। 1919 ने विभिन्न दलों और विभिन्न धर्म जो है धार्मिक जो है जो भी चीज़ें थीं उनको जो है अलग से जो है चीज़ें प्रदान की थीं। तो ये 1919 का अधिनियम था, इस पर बात कर चुके हैं, इन पर बात कर चुके हैं। नाइनटीन फोर्टी जो है देश को आज़ाद करवाता है। अगला क्वेश्चन नंबर दोस्तों, संविधान सभा के सदस्यों ने भारत के संविधान का प्रारूप तैयार किया था, वे कौन थे? मतलब भारत देश का संविधान जो बनाया था वह कौन थे? तो पहली बात कि ब्रिटिश संस्था के द्वारा नामित, बिल्कुल गलत। भारत का संविधान ब्रिटिशर्स के लोगों ने नहीं बनाया। गवर्नर जनरल ब्रिटिशर्स है, ये भी गलत हो गया। विभिन्न प्रदेशों की विधानसभा द्वारा चयनित, बिल्कुल सही बात है। ये जो है अप्रत्यक्ष चुने गए थे, याद रखें संविधान सभा 1946 में बनी, उसमें मेंबर अप्रत्यक्ष चुने गए थे जनता के द्वारा, जो विभिन्न विधानसभाएं हैं उनके मेंबर्स से फिर चुनकर गए थे, उन्होंने किया था, ठीक है। और मुस्लिम लीग तो इसलिए गलत हो जाता है क्योंकि मुस्लिम लीग तो वैसे अपने अलग से जो है देश की उन मांग उनकी चली रही थी, बाद में देश बना भी। तो याद रखें कि संविधान का प्रारूप तैयार किया था विभिन्न प्रदेशों की विधानसभाओं से चयनित सदस्यों के द्वारा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अपन। यहाँ पर जो है नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यह है कि इनमें से कौन जुलाई 1946 में गठित संविधान सभा के सदस्य नहीं थे? तो संविधान सभा के सदस्य कभी भी अपने जो है देश के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी नहीं रहे थे। महात्मा गांधी भारतीय संविधान तो क्या, संविधान के पहले और संविधान के बाद या बीच में ऐसी किसी भी कमेटी कोई मेंबर कभी नहीं थे। भारत देश में जब बंटवारे की बात हुई या जो है बंगाल में दंगे हुए, उस समय महात्मा गांधी ने सभी जो है राजनीतिक गतिविधियों को छोड़ दिया था और वो बंगाल में जो है दंगे से प्रभावित लोगों के यहाँ चले गए थे। तो दोस्तों याद रखें, महात्मा गांधी किसी भी जो है राजनीतिक गतिविधि का हिस्सा नहीं थे आज़ादी के पहले और बाद में, ठीक है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बढ़ते हैं अपन है भारत की संविधान सभा की अस्थायी सभापति कौन थे? तो संविधान सभा के दोस्तों जो अस्थायी सभा लगी थी वह लगी थी 9 दिसंबर 1946 को, और सबसे वृद्ध जो व्यक्ति थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, इनको बनाया गया था संविधान सभा का अस्थायी सभापति। ठीक है, तो ये भी याद रखें। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे स्थायी सभापति जो कि 11 दिसंबर को लगा था। बी आर आम्बेडकर देश के पहले कानून मंत्री और पंडित जी जो है देश चाचा जी इनको अपन जानते हैं देश के पहले प्रधानमंत्री। अगला क्वेश्चन है कि जो है संविधान का मसौदा तैयार करने वाली समिति ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान जो तैयार किया था आप सभी भलीभांति परिचित होंगे हमारे बी आर अंबेडकर ने, और ये देश के पहले कानून मंत्री भी रहे थे। ठीक है, तो ड्राफ्टिंग कमेटी संविधान में जो कमेटी बनी ड्राफ्टिंग कमेटी में कुल मिलाकर सात मेंबर थे, ये सबसे महत्वपूर्ण कमेटी थी। ठीक है ना, चलिए आगे बढ़ते हैं अपन भारत इस में आगे आगे चलते हैं। तो इन निम्नलिखित में से कौन भारत की संविधान निर्मात्री सभा में संवैधानिक सलाहकार था? तो संवैधानिक सलाहकार जो है इनमें से हमारे बी एन राव साहब थे। संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार के तौर पर जो है बी एन राव का नाम आता है हमेशा। ठीक है, ओके, ये सब क्वेश्चन देखो रेलवे में आए हुए हैं भाई। 11 दिसंबर 1946 को किसी संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुना गया था? तो संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष बार बार अपन चर्चा कर ही जाए इस पूरी पीडीएफ में, डॉक्टर साहब जो है राजेंद्र प्रसाद साहब, ठीक है, जो बाद में बाद में देश के प्रथम राष्ट्रपति बने। 10 वर्षों तक आज तक कोई भी भारत देश में ऐसा नहीं हुआ जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के अलावा 10 वर्षों तक राष्ट्रपति बन सका हो, तो वही संविधान सभा के जो है स्थायी अध्यक्ष बने थे। देखो संविधान सभा के बारे में एक बात इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ, कई लोग को नहीं पता होगा। संविधान सभा जो थी उसके दो काम थे, एक तो देश का कानून बनाना और एक देश का क्या करना, सरकार चलाना। क्योंकि जब तक कानून बनेगा नहीं तब तक तो अंग्रेज तो थे नहीं, तो कौन चलाएगा। तो संविधान सभा जो थी, संविधान सभा के अध्यक्ष थे वो कौन थे, हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। और वो लोग जो सरकार चला रहे थे उसके अध्यक्ष थे गणेश वासुदेव मावलंकर। इसलिए पहली लोकसभा के अध्यक्ष भी कौन बने, गणेश वासुदेव मावलंकर, आप सभी को पता होगा। संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान को तैयार करने के लिए कितनी समिति गठन किया गया था? तो समितियाँ कितनी बनी, कुल मिला के सत्रह समिति। ठीक है, और ये बता दूं मैं कि आठ समिति जो है बड़ी समितियाँ थीं, बाकी जो है कुछ छोटी समिति। अभी मैंने बताया आपको ड्राफ्टिंग कमेटी जो है, ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष कौन थे, डॉक्टर बी आर अंबेडकर. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्यारहवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अपन। प्रजातंत्र की जड़ें निम्न द्वारा नष्ट की जा सकती हैं। तो प्रजातंत्र क्या है, जहाँ पर जनता का शासन होता है, पहली चीज़ तो ये, ठीक है। अब साम्यवाद क्या है ये समझते हैं। साम्यवाद जो है समाजवाद का उच्च, इसको होता साम्यवाद ही चूंकि, तो उस पर चर्चा करते हैं हम।
जो समाजवाद है 1917 में समाजवाद आया और वो आया कहाँ पर? रूस में समाजवाद आया था। तो बोल्शेविक क्रांति हुई थी, आपको पता होगा। तो बोल्शेविक क्रांति के बाद जो है प्रजातंत्र जो है समाजवाद शुरू हुआ। समाजवाद वो होता है कि ऐसी सरकार जो सिर्फ जनता के कल्याण के लिए काम करती है, संपूर्ण शक्तियाँ सरकार के पास होती हैं, निजी क्षेत्र को कम अधिकार दिए जाते हैं, समाजवाद कहलाता है। रशिया में इसका जन्म हुआ। लेकिन जो साम्यवाद है वह समाजवाद का उच्च स्तर है। मतलब जहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर जो है न्याय का अधिकार सबको, हालांकि इस लोकतंत्र में भी होता है, न्याय का और समानता का अधिकार सबको होता है, अर्थात वर्ग विहीन समाज। और साम्यवाद में होता है वर्ग विहीन समाज होता है, ठीक है, जहाँ पर जो है निजी तंत्र जो है पूरी तरह समाप्त कर दिया जाता है। यही मेन वजह है कि प्रजातंत्र की जड़ें जो हैं इससे जो है नष्ट जो है हो सकती हैं। किससे? साम्यवाद से। आतंकवाद और विद्रोह जो है हानि पहुंच सकता सकता है, लेकिन वास्तव में नष्ट नहीं कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसका कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, इसका क्या तात्पर्य है? तो पहला है कि धर्म मतलब क्या? धर्म देखो, धर्म का मतलब क्या होता है कि ऐसा देश जो किसी भी एक धर्म को विशेष धर्म का जो है दर्जा नहीं देता है। हमारा भारत देश उसी में से एक है, इसमें कोई ज़्यादा चर्चा करने वाली बात है नहीं। हमारे देश में सर्व धर्म सभी धर्मों को समानता से देखा जाता है। तो आप सभी लोग जो है सभी धर्मों को जो है बराबर जो है जो है वैल्यू दीजिए भाई, है ना। नेक्स्ट है गणतंत्र होता है। गणतंत्र क्या है? तीन तरह का तंत्र होता है। तंत्र की बात करें तो एक होता है राजतंत्र, जहाँ पर राजाओं का शासन होता है और राजा के मरने के बाद भी राजा का बेटा राजा बन जाता है। इंग्लैंड की बात कर लो, राजतंत्र है वहाँ पर, ठीक है। दूसरा होता है लोकतंत्र, जहाँ पर जनता के प्रतिनिधि जनता के द्वारा चुने जाते हैं और वही बनते हैं, देश को चलाते हैं। भारत देश लोकतांत्रिक देश है। इसका मतलब ये नहीं कि इंग्लैंड नहीं, इंग्लैंड भी लोकतांत्रिक है, पर वहाँ लोकतांत्रिक राजतंत्र है। हमारे देश में लोकतांत्रिक गणतंत्र है। तो तीसरा होता है गणतंत्र। गणतंत्र क्या है कि जिस देश का राष्ट्र प्रमुख का बेटा वंशानुगत रूप से वह नहीं बनता, वह कहलाता है गणतंत्र कहलाता है। तो हमारे भारत देश में बिल्कुल यही है कि जो है राष्ट्र अध्यक्ष का बेटा या वंशानुगत रूप से उस पद पर किसी को नहीं बिठाया जाता है। तो गणतंत्र ये होता है। तो तीन बातें आप याद रखें, पहला कौन सा राजतंत्र, दूसरा कौन सा लोकतंत्र, तीसरा कौन सा गणतंत्र। हमारा भारत देश लोकतांत्रिक गणराज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। यहाँ पर जो क्वेश्चन है, कैबिनेट मिशन प्लान के अधीन बनी संविधान सभा में कितने सदस्य थे? तो उसका जो पहला ऑप्शन ही बिल्कुल सही है, थ्री एटी नाइन, तीन सौ नवासी मेंबर। चलिए अगला क्वेश्चन है, बेबेल योजना की असफलता क्यों हुई? तो ब्रिटिश संघ समर्थन का अभाव, समर्थन तो बिल्कुल था, ठीक है। कांग्रेस और मुस्लिम लीग के मध्य सहमति का ना हो पाना। तो याद रखें बेबेल योजना में मुस्लिम लीग ने इस बात पर अडिग थी कि हमें अलग राष्ट्र चाहिए और परमिशन जो है जब जो है मुस्लिम लीग इस बात पर नहीं मानना तैयार हुई कि हमें जो है पाकिस्तान चाहिए ही किसी भी हाल में, तब बेबेल योजना की जाती है असफल। फिर आता है कैबिनेट मिशन और उसके बाद तो आपको पता है संविधान का निर्माण जो है अंबेडकर साहब ने शुरू कर ही दिया था। अगला है, भारत का संविधान 26 जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू किया गया क्यों? क्योंकि वह शुभ दिन था, तो शुभ दिन बाद में बना भाई, ठीक है, ज़्यादा शुभ दिन। संविधान को रूप देने वाली इच्छा इच्छा क्या है यार, इच्छा तो क्या है, वो लोग थे उनको तो जो भाई लागू ही करना था, तो ये गलत हो गया। अंग्रेज इस तारीख से पहले भारत छोड़ने तैयार नहीं थे। अंग्रेज भाई दोस्तों, अंग्रेज जो है भारत छोड़ चुके थे जून 1948 में, ठीक है। घोषणा तो देश अपना नाइनटीन फोर्टी सेवन हो गया था, अंग्रेज एक साल बाद गए थे, तो ये तो तीनों गलत हो गए। चौथा, इस दिन 1929 से स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता था, बिल्कुल सही बात है। आपको पता होगा कि 1929 में लाहौर में अधिवेशन हुआ था। लाहौर किस नदी के तट पर है, जरा कमेंट बॉक्स में बताओ। लाहौर पर हुआ अधिवेशन 26 जनवरी को, अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, और उन्होंने फैसला किया कि हम जो हर साल 26 जनवरी को क्या मनाएंगे, आज़ादी दिवस मनाएंगे। तो आज़ाद तो अपन 15 अगस्त को अंग्रेजों ने हमको डेट दे के चले गए, तो 15 अगस्त को गए। अब वो डेट को याद कैसे इतिहास में रखा जाए, तो उस डेट को यादगार बनाने के लिए हम 26 जनवरी को अपना जो है संविधान हमने लागू किया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, संविधान के निर्माण में कौन सा दल शामिल नहीं था? तो कांग्रेस तो भाई टॉप पे थी, मुस्लिम लीग जो है शुरू में तो ये भी थे, साम्यवादी दल ये भी थे, और हिंदू महासभा यहाँ पर नहीं थी भाई। हिंदू महासभा रजवाड़ों ने पूरी तरह से कर दिया था मना, ठीक। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि जो है क्वेश्चन कहाँ गया भाई, हमारे देश का संवैधानिक नाम क्या है? तो हमारे देश का वैसे नाम तो भारत भी है, हिंदुस्तान भी है, आर्यावर्त भी है, इंडिया, सब नाम भारत देश के हैं। लेकिन प्रश्न क्या है, संवैधानिक नाम, संवैधानिक है भारत अर्थात इंडिया। देश की प्रस्तावना शुरू यहीं से होती है। प्रस्तावना को संविधान की कुंजी, की ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि क्वेश्चन क्वेश्चन कहाँ गया, भारत, स्वतंत्र भारत के प्रथम कानून मंत्री कौन थे? तो पहले जो कानून मंत्री थे, कानून मंत्री मैं पहले बता चुका आपको कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब देश के पहले कानून मंत्री थे। ये ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष भी यही थे। और पूना पैक्ट की बात कर ली जाए तो पूना पैक्ट हुआ था महात्मा गांधी और बी आर अंबेडकर के बीच में 1931 में यरवदा जेल के में, ठीक है। महात्मा गांधी उस समय जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन के पश्चात जो है जेल में थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन की बात कर ली जाए अगर आपसे तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या जो है, इतना ही क्वेश्चन है, 20 क्वेश्चन कंप्लीट हुए दोस्तों। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको जो है बड़ा जो है चीज़ अच्छा लगा होगा वीडियो और चीज़ समझ में आई होंगी। मैं आपको इससे और इंटरेस्टिंग वीडियो बना करके जो है हर रोज़ कम से कम 3 वीडियो इस तरह से पीडीएफ वाले भेजूंगा, आप इसको पढ़ें और जो है याद रखें, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद।